जय स्वामीनारायण दोस्तों, Akshar plant and planters में आप लोगों का स्वागत है। आप सभी लोगों को पता है कि अभी जैसे बारिश होएगी और बारिश के बाद में फ्लावरिंग जो है फुल आएगी, एकदम अपने सारे पौधे अपने फूलों से भर जाएंगे। कुछ एक में अभी भी जो है अच्छी फ्लावरिंग हो रही है मेरे अडेनियम्स में। तो सभी बहुत से लोगों का ऐसा सवाल रहता है या काफ़ी लोग पूछते हैं कि सर हम, हमारे में सीड पॉड नहीं आ रहे, हमको सीड करने हैं और हम लोग चाहते हैं कि उससे हम लोग नए प्लांट डेवलप करें, तो सीड पॉड नहीं आ रहे और उन सीड पॉड्स के नहीं आने की वजह से जो है हमको सीड अवेलेबल भी नहीं हो रही, क्योंकि ऑनलाइन जो है इतना रिलायबल नहीं रहा कि ऑनलाइन अपन ख़रीदें और उसमें कई बार बहुत मिस्टेक्स आने की पॉसिबिलिटी रहती है सीड्स में। तो काफ़ी लोग पूछते हैं कि सर हम लोग सीड चाह रहे हैं कि हमारे प्लांट्स में आए, क्योंकि इतने सुंदर सुंदर फूल आते हैं और इनमें सीड्स आएँ तो मज़ा ही आ जाए एकदम सीड पॉड आने के बाद में। तो उसके लिए जो है दोस्तों आज एक अपन उपाय लेके आए हैं, एक शॉर्टकट ट्रिक है। तो उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर दें। वीडियो आपको पसंद आते हैं तो आप लाइक करें और औरों के साथ भी, आपके जो मित्र हैं उनके साथ भी शेयर करें। तो दोस्तों आज का अपना जो टॉपिक है वो है शहद का स्प्रे। नॉर्मली अपन जो है शहद को रूटनिंग हार्मोन की तरह काम में लेते हैं, आप सभी लोगों को पता है। अगर आप नहीं लेते हैं तो ये ट्रिक भी आप कर सकते हैं कि आपको जब भी कटिंग ग्रो करनी हो तो आप शहद लगा करके अगर डाइल्यूटेड जो है थोड़े गुनगुने पानी में मिला करके शहद को ठंडा कर लें फिर, और उसको बाद में उसको रूट्स पे लगा करके अगर आप ग्रो करते हैं तो रूट्स अच्छी, जो अपने कटिंग्स हैं उसके ऊपर रूट्स अच्छी ग्रो हो जाती हैं। मगर अभी अपन बात कर रहे हैं सीड पॉड की, तो सीड पॉड के लिए दोस्तों अपने क्या करना है कि आधा चम्मच जैसा आधा टीस्पून होता है उसको अपने को थोड़े से हल्के गुनगुने पानी के अंदर डाल लेना है और अच्छी तरह अपने को मिला लेना है। मिला इस तरीके से लेना है क्योंकि शहद जो होता है अगर प्योर शहद है वही अपने को काम में लेना है। और प्योर शहद की एक खासियत क्या होती है दोस्तों कि वो बहुत आसानी से जो है पानी में घुलनशील नहीं होता है। तो पानी में घुलनशील नहीं होने की वजह से जो है तो घुलनशील नहीं होने की वजह से जो है कई बार अपन पानी में मिलाते हैं तो वो घुल नहीं पाता है। तो थोड़ा हल्का गुनगुना आप पानी कर लेंगे तो उसमें शहद जो है आसानी से घुलनशील हो जाता है। और अच्छी तरह अपने को मिला लेना आधा चम्मच डाल करके, और सभी पौधों के ऊपर आप स्प्रे मार देंगे। तो स्प्रे मारने से क्या होगा दोस्तों कि मधुमक्खियाँ बहुत अट्रैक्ट होती हैं उससे। शहद का जो पानी होता है, एक लीटर पानी में आधा चम्मच अपने को डाल करके स्प्रे करना है और अच्छी तरह पौधों के ऊपर स्प्रे कर देंगे आप तो मधुमक्खियाँ अट्रैक्ट होंगे और ऐसे ही इंसेक्ट अट्रैक्ट होंगे जो पॉलिनेशन का काम करते हैं, जैसे भंवरा हो गया, मधुमक्खी हो गई। और वो क्या करेंगे जब आप पॉलिनेशन करेंगे, क्योंकि ऐसे है दोस्तों कि सभी लोगों के बस का नहीं होता कि वो आर्टिफिशियल पॉलिनेशन कर सकें मैनुअली कि अपन सीड पॉड बन जाएं। तो ये बहुत ही एक छोटी सी ट्रिक होती है कि आपने अगर स्प्रे कर दिया पौधों के ऊपर शहद के पानी का, तो वो जो ऐसे मधुमक्खियाँ और ऐसे इंसेक्ट को अट्रैक्ट करेगा जो पॉलिनेशन कर देते हैं प्लांट के अंदर।
और आपको सीड पॉड बहुत ही आसानी से मिल जाएंगे और उनसे जो सीड बन लेंगे उससे आप अच्छी तरह प्लांट ग्रो कर पाएंगे। इसके अलावा दोस्तों मैं एक और आपको इंटरेस्टिंग बात बताऊं कि शहद जो होता है, शहद के अंदर एंटीबैक्टीरियल एंटी फंगल एक्टिविटीज़ तो होती हैं, क्योंकि जब अपन रूटिंग हार्मोन की तरह काम में लेते हैं तो एंटीबैक्टीरियल एंटी फंगल एक्टिविटी की वजह से ही लेते हैं। मगर उसके साथ ही साथ क्या होता है कि इसमें ऐसे हार्मोन्स भी होते हैं और इस तरीके के एंजाइम्स भी होते हैं जो ग्रोथ प्रमोटर की तरह काम करते हैं, जो पौधे की वृद्धि करते हैं और एज ए फर्टिलाइज़र भी बहुत से लोग काम में लेते हैं। अगर आप देखेंगे इसका यूज़ तो बहुत से लोग जो है जड़ों में भी देते हैं पानी में मिला करके। तो दोस्तों ये ग्रोथ प्रमोटर की तरह काम करता है और साथ के साथ जो है पॉलिनेटर्स जो इंसेक्ट होते हैं उनको अट्रैक्ट करने का भी काम करता है। तो आपको सीड पॉड चाहिए तो आप इस तरीके से जो है पानी में मिलाइए और अपने पौधों के ऊपर स्प्रे कीजिए, डाइल्यूटेड जो है जैसे बताया मैंने अभी, तो आपको सीड पॉड आसानी से मिल पाएंगे। और सीड पॉड आने का जो सिंपल सा एक तरीका होता है दोस्तों कि पौधे के अंदर जब पॉलिनेशन होता है तो ही सीड पॉड उसके अंदर बनते हैं। बहुत से लोग बोलते हैं साहब हमारे सीड पॉड नहीं आते, सीड पॉड नहीं आते। तो सीड पॉड नहीं आने का कारण सिर्फ इतना ही होता है कि पॉलिनेशन अगर फ्लावर के अंदर नहीं हुआ तो पॉलिनेशन नहीं होने की वजह से जो है सीड पॉड नहीं बनते, क्योंकि अब मधुमक्खियाँ तो इतनी रही नहीं और ना ही जो है इस तरीके का भी एनवायरनमेंट रहा कि बहुत सारे पॉलिनेटर जो हैं कम हो गए हैं, इंसेक्ट भी कम हो गए हैं, मधुमक्खियाँ भी कम हो गई हैं। तो उनको अट्रैक्ट करने के लिए अपन जो है ये जो पानी का जो स्प्रे है ये अपन करेंगे तो बहुत अच्छा इसका आपको बेनिफिट मिलेगा। और इसके अलावा दोस्तों अगर आप सुगंधित फूल लगाएंगे, जैसे मोगरे का पौधा हो गया या अपना हजारे का पौधा हो गया जिसको गेंदा भी बोलते हैं, मैरीगोल्ड है, बहुत आसानी से उग जाता है। पुरानी मालाएं अपन ले और उसको सुखा करके डाल दिया तो उसी में से जो है नए पौधे निकल आते हैं। हजारा हो गया मतलब गेंदा, मोगरा हो गया, और इस तरीके के जो पौधे होते हैं जिनके ऊपर फ्लावर जो है सुगंधित होते हैं, तो उस धनिए पे बहुत आते हैं, मैंने सुना है। जैसे धनिया आपने लगा लिया और पक गया धनिया और उसका फूल आ गया तो वो मधुमक्खियों को बहुत अट्रैक्ट करता है। तो इस तरीके के पौधे लगा लेने से भी जो है आपके सीड पॉड अच्छे बनते हैं, पॉलिनेशन आपका आसानी से हो जाता है। अब हम बात करें समय की, कब अपने को स्प्रे करना है, तो अर्ली मॉर्निंग में अपने को स्प्रे करना है, नाइट में इसका स्प्रे नहीं करना है, क्योंकि यूज़ जो है दिन में ही है इसका, क्योंकि अपन ने अर्ली मॉर्निंग में स्प्रे किया और फिर जो है इंसेक्ट आने लगेंगे और इंसेक्ट अपने फ्लावर्स को पॉलिनेट कर देंगे। तो जब अपने फ्लावरिंग अच्छी हो तो अपने को उसका स्प्रे कर देना है। सो, दोस्तों सभी लोग एक्सपर्ट नहीं हैं पॉलिनेशन में, तो ये स्मॉल ट्रिक आप लोग ट्राई कीजिए। आज का वीडियो इतना ही। Akshar plant and planters आपका अपना चैनल है, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।